Hello guys welcome back again to Hum Tum In England. मैं हूं गौरव और आज की जो वीडियो है बहुत ही मज़ेदार होने वाली है, क्योंकि काफ़ी सारे लोगों ने हमसे कमेंट करके मैसेज करके पूछा यार यहाँ पर आने के बाद गाड़ी कैसे लेनी है, क्योंकि हर कोई यार बड़ी सिटी में नहीं रहता जहाँ पे पब्लिक ट्रांसपोर्ट होता है, तो किसी ना किसी को गाड़ी की ज़रूरत पड़ती ही है। तो गाड़ी कैसे लेनी है और किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है, अगर आप स्टूडेंट हो या वर्किंग प्रोफेशनल हो, कितने तक की गाड़ी आपको लेनी चाहिए स्टार्टिंग में। हम लोगों ने भी गाड़ी ली थी तो हमने कितने तक की ली थी, किन किन चीज़ों का ध्यान रखा था, कैसे प्रोसेस स्टार्ट किया, कहाँ कहाँ पर गए, सारा जो भी प्रोसेस है उसके बारे में आज हम वीडियो में बात करने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं फिर आज की वीडियो से। तो गाइज़ गाड़ी खरीदनी कैसे है उससे पहले आपको ये सोचना पड़ेगा कि आपको गाड़ी चाहिए या नहीं चाहिए यूके में, क्योंकि बहुत सारे लोग जो हैं वो London में मूव होते हैं। London एक बहुत ही बड़ी सिटी है, मैनचेस्टर, बर्मिंघम, ये सारी बड़ी बड़ी सिटीज़ है। यहाँ पर पब्लिक ट्रांसपोर्ट जो है वो काफ़ी अच्छा है। तो आपको ये सोचने की ज़रूरत है कि यार आपको गाड़ी चाहिए भी या नहीं चाहिए, क्योंकि इतना सारा खर्चा आपको उठाना पड़ेगा गाड़ी के ऊपर। सिर्फ गाड़ी का खर्चा नहीं होता, पेट्रोल का खर्चा है, मेंटेनेंस कॉस्ट है, insurance कॉस्ट है, तो काफ़ी सारी चीज़ें हैं। लेकिन फिर भी अगर आपको लगता है कि आपको गाड़ी की ज़रूरत है, क्योंकि ग्रॉसरी शॉपिंग के लिए या फिर रोड ट्रिप्स पे जाने के लिए फैमिली के साथ या फिर और भी काफ़ी चीज़ों के लिए, तो इस वीडियो को एंड तक देखना। मैं काफ़ी सारी चीज़ें इस वीडियो में शेयर करने वाला हूँ, तो इस वीडियो को एंड तक देखना। तो यार गाड़ी खरीदना ना यूके में बहुत ही सिंपल प्रोसेस है और यहाँ पर सेकंड हैंड कार मार्केट जो है यूके की वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। तो गाड़ी की कंडीशन जनरली बहुत ही अच्छी रहती है। अगर आप पुरानी गाड़ी भी खरीद रहे हो, पाँच साल दस साल पुरानी गाड़ी भी खरीद रहे हो, तो उसकी कंडीशन जो है वो काफ़ी अच्छी रहेगी। लेकिन हम प्रोसेस स्टार्ट कैसे करें, तो प्रोसेस स्टार्ट करने के लिए सबसे पहले तो आपको बजट बनाना पड़ता है और बजट में सारी चीज़ें आ जाती हैं, क्योंकि कार की कॉस्ट के अलावा बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं यार जो आपको ध्यान में रखनी पड़ती है। इंडिया में क्या है, इंडिया में हम कैसे बजट बनाते हैं यार, पाँच लाख की गाड़ी है, एक्स शोरूम प्राइस है और इसका जो रोड पे आते आते वो पड़ जाएगी भाई छः लाख की, साढ़े छः लाख की है, जितने की भी पड़ जाएगी, वो आपका बजट है। बट यहाँ पर ऐसा नहीं है, यहाँ पर आपका जो insurance है वो हो सकता है स्टार्टिंग में गाड़ी की कॉस्ट से भी ज़्यादा हो। यस दैट्स ट्रू, क्योंकि हमने जब अपनी first car ली थी, हमारी जो गाड़ी का कॉस्ट था उससे ज़्यादा उसका पर एनम का insurance था। तो बेसिकली आपको किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है, आपको ध्यान रखना है कार insurance का, एमओटी का, रोड टैक्स का और गाड़ी का जो अपना खर्चा है उसका, एवरी ईयर जो आप सर्विसेज करवाओगे उसका। तो मान लो कि अगर आप यहाँ पे एज अ स्टूडेंट आ रहे हो तो स्टूडेंट को अप्रॉक्स जो है वो थाउजेंड से फिफ्टीन हंड्रेड पाउंड की गाड़ी जो है वो लेनी चाहिए, जो कि एक अच्छी नॉर्मल कंडीशन में गाड़ी आ जाती है। इसके अलावा insurance का कॉस्ट होता है। insurance का कॉस्ट कितना होता है, इनिशियली जब आप यूके में आते हो तो आपका इंटरनेशनल ड्राइविंग लाइसेंस होता है, आपकी कोई हिस्ट्री नहीं होती यूके में ड्राइव करने की, तो इसलिए आपका जो insurance है वो अराउंड पड़ता है आपका ट्वेल्व हंड्रेड पाउंड से सिक्सटीन हंड्रेड पाउंड के बीच में पर एनम। तो ये हो गया आपका insurance का कॉस्ट, ठीक है। इसके अलावा आपका होता है रोड टैक्स, जो कि 150 पाउंड से 250 पाउंड तक का आपका रोड टैक्स हो, हो सकता है पर ईयर।
इसके अलावा और क्या होता है, M O T. M O T means ministry of transport. इसमें क्या होता है, आपका एवरी ईयर गाड़ी का एक टेस्ट होता है। दैट मीन्स आपकी गाड़ी रोड वर्दीनेस कंडीशन में है या नहीं है, इसका एग्जॉस्ट सिस्टम या एमिशन सिस्टम जो है वो अच्छी कंडीशन में है या नहीं है। उसका टेस्ट टेस्ट की प्राइस जो है वो thirty to thirty five pound या फोर्टी पाउंड के अराउंड है। लेकिन अगर उस टेस्ट में कोई भी प्रॉब्लम आ जाती है, गाड़ी के अंदर कोई भी प्रॉब्लम आ जाती है, तो उसका खर्चा आपको ऑन टॉप ऑफ दैट देना पड़ेगा। इसके अलावा आपको एवरी ईयर सर्विसेज का, सर्विस करवानी पड़ती है गाड़ी की, जो कि कई बार आप माइनर सर्विस भी करवा सकते हो और मेजर सर्विस भी करवानी पड़ती है। तो that again like two hundred pound a year. So कुल मिला के ये सारा आपका खर्चा होगा। तो अगर तो आप स्टूडेंट हो तो बारह सौ से लेके पंद्रह सौ, हज़ार, पंद्रह सौ तक की गाड़ी जो है आपके लिए सही रहेगी। अगर आप वर्किंग प्रोफेशनल हो तो आप तीन हज़ार से छः हज़ार तक की गाड़ी जो है वो देख सकते हो। तो ये एक एवरेज मैंने एक प्राइस बताया आपको। इसके अलावा आपको आपके ऊपर डिपेंड करता है आपका बजट क्या, आपको सस्ती लेनी है या महंगी लेनी है या नई गाड़ी लेनी है या पुरानी गाड़ी लेनी है। तो ये तो होगी बजट की बात।
आपने यहाँ पे घर बना लिया है?
भाई मैंने यहाँ पे घर बना लिया है, आप लोगों के लिए वीडियो बना रहा हूँ और मैं सोच रहा हूँ बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग वीडियो बने ये वाली।
<laughs>
तो भाई अब बात करते हैं, डिक्की में आके बैठ गया हूँ मैं आराम से, गद्दा लगा दो, मैं सो जाता हूँ यहीं पे, ठंडा ठंडा है, मस्त मस्त, गर्म गर्मी भी आ गई है, ठंडा ठंडा हो रहा है यहाँ पे, बढ़िया।
तभी मैं डिक्की में आके बैठ गया हूँ है? बेबी गद्दा लगा देते हैं यहाँ पे। <laughs>
तो यार अब बात करते हैं कि आपको गाड़ी खरीदनी कैसे है। फर्स्ट स्टेप क्या है, बहुत ही सिंपल है यहाँ पे गाड़ी खरीदना। यहाँ पर एक वेबसाइट है ऑटो ट्रेडर करके। ऑटो ट्रेडर पे आप प्राइवेट सेलर से भी गाड़ी खरीद सकते हो और आप जो लोकल डीलरशिप है उनसे भी गाड़ी खरीद सकते हो। ओके, तो ये जो वेबसाइट है ये ऑटो ट्रेडर वेबसाइट है। आप इस पर देख सकते हो use car, new car, sell your car, काफ़ी सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं। तो मैंने एक एग्जांपल पोस्ट कोड यहाँ पे ले लिया है। पोस्ट कोड लेने के बाद आप नेशनल या अपने आसपास कोई भी माइल्स सेलेक्ट कर सकते हो, फिर मेक एंड मॉडल पे जा सकते हो। आप मेक को खाली भी रख सकते हो अगर आपकी प्रायोरिटी है वो प्राइस है, तो maximum price for example thousand pound, search for the car. तो अब आपके सामने काफ़ी सारी यहाँ पे कार आ जाएंगी। जैसे ये लगी हुई है, ये यहाँ पे दिख जाएगा एपेक्स मोटर्स की तरफ से लगी हुई है या ये स्क्वायर मोटर्स की तरफ से लगी हुई है। सो काफ़ी सारे डीलर्स हैं जो आसपास गाड़ियाँ जो है वो इस वेबसाइट पे लगाते हैं। तो आपको जोन सी भी गाड़ी यहाँ से पसंद आती है, फॉर एग्जांपल कोई सी भी गाड़ी है, ये वाली गाड़ी देख लेते हैं। अगर ये वाली गाड़ी आपको पसंद आ रही है तो इसका आप कार प्राइस देख लो यहाँ से, नो फीस, सेलर की कोई एडमिशन एडमिन फीस नहीं है। तो ट्रिपल नाइन पाउंड की ये गाड़ी है। और आगे चल के आप देखोगे इसकी माइलेज कितनी है, वन लाख माइल्स चली हुई है ये। और वन पॉइंट फोर लीटर इंजन है। यहाँ से आप सारी डिटेल्स देख सकते हो, स्पेसिफिकेशंस क्या क्या हैं और इनके अंदर exterior, interior, features, dimensions, performance. इसके अलावा एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है जो फुल हिस्ट्री चेक, यहाँ से आप देख सकते हो ऑटो ट्रेडर जो है वो अपनी तरफ से काफ़ी सारे चेक्स करता है। तो ये सारे चेक्स जो हैं वो पास है इस गाड़ी के। दैट मीन्स गाड़ी स्टोलन नहीं है, स्क्रैप नहीं है, रिटर्न ऑफ नहीं है, not imported, not exported. So ये सारे चेक्स जो हैं ऑलरेडी यहाँ पे चेक हुए पड़े हैं। आप buy a full vehicle check भी कर सकते हो, इसमें आपको थोड़ा पे करना पड़ेगा और आपको दो तीन गाड़ियाँ जो हैं आप उसका चेक कर पाओगे। जो ये सेलर है यहाँ पर, इसके आप फुल रिव्यूज़ भी देख सकते हो कि रिव्यूज़ कैसे हैं। तो यहाँ से इस वेबसाइट से आपको काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन जो है वो मिल जाएगी। आपको नई कार लेनी है, पुरानी कार लेनी है। लेकिन मैं आपको एडवाइस करूँगा आप सबसे पहले जाओ लोकल डीलरशिप पे। डीलरशिप पे क्या है, आप जाके गाड़ी देख सकते हो। सो, सबसे जो अफोर्डेबल ब्रांड्स हैं यहाँ पे, मैं उसके नाम बता देता हूँ आपको। जैसे वॉक्सहॉल हो गया, सिट्रन हो गया, या फिर फोर्ड हो गया, या फिर रेनो हो गया। ये चार ऐसे ब्रांड्स हैं जिसके आप मतलब थोड़ी अफोर्डेबल प्राइस में आपको गाड़ियाँ मिल जाएंगी। तो इन शोरूम पे आप जाओ आसपास, गाड़ियाँ वहाँ से देखो, डीलरशिप से बात करो। गाड़ी की लुक एंड फील जो है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है कि भाई आपको कौन सी गाड़ी चाहिए, वो अंदर से कैसी दिखती है, उसकी माइलेज कितनी है, क्या क्या चीज़ें आपको ध्यान में रखना चाहिए, उसके बारे में मैं आगे बात करूँगा इस वीडियो में। तो ये जो चीज़ें हैं आपको डीलरशिप पे जाके ही पता चलेगी और आप वहाँ पे जाके टेस्ट ड्राइव भी ले सकते हो गाड़ी की। तो गाड़ी खरीदना जो है वो यहाँ पे बहुत ही सिंपल प्रोसेस है। तो अब बात करते हैं नई गाड़ी खरीदने के बेनिफिट्स क्या हैं और पुरानी गाड़ी खरीदने के बेनिफिट्स क्या है। सबसे पहले पुरानी गाड़ी से स्टार्ट करते हैं। पुरानी गाड़ी जो होता है वो लेस एक्सपेंसिव होती है नई गाड़ी से। ऑब्वियसली नई गाड़ी की कॉस्ट जो है वो काफ़ी ज़्यादा होती है, पुरानी गाड़ी आपको कम प्राइस में मिल जाती है। तो सेकंड इंपॉर्टेंट बेनिफिट क्या है पुरानी गाड़ी खरीदने का, वो है डेप्रिसिएशन कॉस्ट। आप अगर पुरानी गाड़ी खरीदते हो तो आपको डेप्रिसिएशन वैल्यू आपको नहीं पे करनी पड़ती। दो साल तीन साल पुरानी गाड़ी खरीद लो, क्योंकि डेप्रिसिएशन वैल्यू जो है वो पहली दो सालों में ऐसे नीचे आती है और फिर धीरे धीरे नीचे होती है, तो इसलिए आपको वो कॉस्ट पे नहीं कर, करनी पड़ती, तो आपको चीपर प्राइस में अच्छी गाड़ी मिल जाती है। तीसरा इंपॉर्टेंट बेनिफिट ये है कि आपको वेट नहीं करना पड़ता। नई गाड़ी के लिए आपको वेट करना पड़ता है, आज ऑर्डर दे रही हो तीन महीने बाद आ रही है, क्योंकि ऑलरेडी चिप शॉर्टेज चल रही है यूके में, तो गाड़ियों का जो वेटिंग टाइम है वो ऑलरेडी बहुत ज़्यादा है। सबसे लास्ट बेनिफिट ये है कि आप अपने बजट के अकॉर्डिंग कोई भी गाड़ी खरीद सकते हो पुरानी। नई गाड़ी क्या है यार, बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है तो आपके बजट से ऊपर जा रही है तो आप वो नहीं खरीद पाओगे, लेकिन वही गाड़ी अगर दो चार साल पुरानी होगी तो आप वो खरीद सकते हो। तो अब बात करते हैं जो नई गाड़ी है उनके बेनिफिट्स क्या क्या होते हैं। सबसे important benefit peace of mind. तो अगर आप नई गाड़ी लेते हो तो आपके दिमाग में एक यार पीस ऑफ माइंड होता है कि यार आपकी नई गाड़ी है कहीं भी ख़राब नहीं होएगी, क्योंकि यहाँ पर आपको ब्रेकडाउन insurance भी लेना पड़ता है गाड़ी के साथ। तो नई गाड़ी का ये फ़ायदा यार आपको पता है दो तीन साल तक तो बिल्कुल ख़राब नहीं होने वाली। दूसरा इंपॉर्टेंट बेनिफिट क्या है, आपको तीन साल तक एमओटी नहीं करवानी गाड़ी की, मतलब एमओटी जो है वो थर्ड बर्थडे पे करवानी होती है नई गाड़ी की, तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट हो गया। अगला बेनिफिट क्या है, आपके पास फाइनेंस ऑप्शन जो है वो बहुत ज़्यादा अवेलेबल है। यहाँ पर यूके में हायर परचेज, पीसीपी, बहुत सारे lease option, finance option available हैं, तो आप उसके अकॉर्डिंग जो है वो नई गाड़ी खरीद सकते हो। उसके बाद अगला बेनिफिट जो है वो ये है कि गाड़ी के साथ वारंटी आती है, तीन साल की वारंटी। वारंटी के साथ क्या होता है यार, कोई भी दिक्कत आती है आप सीधा डीलरशिप पे लेके जाओ, वो ठीक कर देते हैं। तो हर यूज कार और न्यू कार के अपने अपने बेनिफिट्स और अपने अपने नुकसान है।
आपको ये ध्यान में रखना कि आपको कौन सी गाड़ी सूटेबल है, मतलब आपको पुरानी गाड़ी चाहिए या आपको नई गाड़ी चाहिए, आपका बजट कितना है, आपकी रिक्वायरमेंट्स क्या है, इन चीज़ों पे डिपेंड करता है कि भाई आपको नई चाहिए या पुरानी गाड़ी चाहिए। तो अब बात करते हैं, अगर आप गाड़ी खरीदने जाते हो तो आपको किन किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए, कौन कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो गाड़ी के अंदर आपको देख के चेक करनी चाहिए।
तो सबसे पहले तो आपको कार की हिस्ट्री चेक करनी है, उसमें कार की age, service record, mileage, MOT history, previous owner कितने थे, कोई मॉडिफिकेशन या रिपेयर वर्क हुआ है या नहीं हुआ, कोई फंक्शन फीचर काम कर रहा है या नहीं कर रहा। अगर ये सब कुछ ठीक है तो आप कार को टेस्ट ड्राइव पे लेके जा सकते हो। उसके अलावा आपको वी फाइव सी डॉक्यूमेंट वगैरह चेक करना है, जो कि रजिस्ट्रेशन डॉक्यूमेंट होता है, उसको मैच करना है, विन डिटेल जो है वो इंजन नंबर से मैच कर सकते हो आप, व्हीकल की हैंडबुक प्रेजेंट है या नहीं है, वारंटी अवेलेबल है या नहीं है, ये सब चीज़ें आपको चेक करनी पड़ेंगी। वीडियो को यहाँ पर पॉज करके आप अच्छे से सारी चीज़ें जो हैं वो पढ़ सकते हो आराम से, और गूगल पे भी ऑनलाइन सर्च कर सकते हो।
तो होपफुली आपको आज की वीडियो जो है वो पसंद आई होगी। जो जो भी मैंने पॉइंट्स आपको बताए हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है गाड़ी खरीदने के लिए और बजट फाइनल करने के लिए। तो जोन सी भी आपको गाड़ी खरीदनी है यार, आपको उसमें गुड लक, जोन सी भी आप गाड़ी खरीदने जा रहे हो। और अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना, कमेंट करके बताना, जो भी डाउट हो उसमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।